हे गाइस तो सुबह मैंने एक Question पूछा था कि कैसे एक आपके पास भरा हुआ water glass है। glass किसी भी मटेरियल का हो सकता है, ट्रांसपेरेंट glass का मेड हुआ, मतलब ट्रांसपेरेंट glass हो सकता है, स्टील का बना हुआ glass हो सकता है, या फिर किसी भी मटेरियल का हो सकता है। और उसको आपको खाली आपके पास एक भरा हुआ पानी का glass है, उसको आपको हाफ करना है बिना किसी और चीज की मदद लिए। कैसे करेंगे? सो, अभी मैं उसका सोल्यूशन बताने वाला हूं। अगर आपने answer ऑलरेडी दे दिया है तो थम्स अप, अगर नहीं दिया है कोई बात नहीं, मैं भी नहीं दे पाया। It's difficult to give that answer क्योंकि इतना भी इजी भी नहीं है, ज्यादा डिफिकल्ट Question नहीं है, लेकिन चीज है कि अगर आप इन चीजों को डेली फॉलो नहीं करते हो तो होता है, मतलब आ, सोचने में थोड़ा सा डिफिकल्टी होता है वो answer. बट हाँ, अगर आ, किसी ने इनोवेटिव answer दिया तो I will really really highlight that comment and mention that person name. So let's see कि कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और Question को मैं, Question का लिंक मैं यहाँ दे दे रहा हूँ, ऊपर में Question का लिंक रहेगा। ओके, let's go. तो यहाँ जैसे मेंशन किया मैंने हाफ glass प्रॉब्लम। सो मेरे पास क्या है कि एक glass है, ये glass सिलेंडर glass है और इसमें पानी भरा हुआ है, सब पूरा पानी भरा हुआ है इसमें, water, ठीक है, पानी भरा हुआ है। गाइज मेरे ड्राइंग के ऊपर मत जाइए, मेरा ड्राइंग उतना भी अच्छा नहीं है। सो आपको करना क्या है, आपको इस glass को हाफ फिल करना है, बट इस glass को यूज करके ही, और आपको पास कोई और चीज नहीं है। तो आप क्या कीजिएगा, अगर आप भूल जाइए कि ये, ये आपके पास ये जो glass है इसका आउटर सब्सटेंस भूल जाइए। आप सोच लीजिए ये glass को आपने फ्रीज कर दिया है और ये आपके पास एक सिलेंडर हुआ, water का सिलेंडर, मतलब पानी का सिलेंडर। तो पानी का सिलेंडर को आप हाफ कैसे करेंगे? आप इस तरह से भी हाफ कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन इस तरह से हाफ करने के लिए आपको चाहिए कि ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस इक्वल होना चाहिए। बट ये करना तो मुश्किल है क्योंकि हमारे पास कोई मेजरिंग करने के लिए कुछ चीज़ तो नहीं है जिससे हम मेजर कर सके कि आ, कि ये और ये जो सेम है बोल के, ये अगर वन होगा तो ये भी वन है, तो वैसा क्वांटिटी कुछ है तो नहीं। इसलिए हम लोग दूसरा तरीका फॉलो करेंगे। उसमें क्या करेंगे कि एक सिलेंडर को और एक तरीके से हम लोग हाफ कर सकते हैं।
ये है और ये है। हम लोग अगर ये डायगनली सिलेंडर को काट दे तो ये भी लेकिन हाफ होता है, ये वन ये वन, तो ये भी इक्वल ये भी इक्वल। इसी कॉन्सेप्ट को लेके हम लोग glass के पानी को आधा करेंगे। क्या करेंगे, हम लोग glass को लेंगे और अगर ये मान लीजिए ये glass है, हम लोग पानी को ऐसे उलट के पानी को गिराएँगे। और पानी को कहाँ तक गिराएँगे, जब तक कि ना पानी का स्तर जो है, ये पानी का स्तर ये कोने से ये पानी गिर रहा है, water, पानी का ये सिरा, यहाँ कुछ भी नहीं है, एम्प्टी। हम लोग पानी गिरा रहे हैं, गिराते गिराते एक टाइम आएगा जब glass का ये कोना और glass का ये कोना पा, पानी टच करता होगा। तो बेसिकली glass को आप टिल्ट कर लेंगे ऐसे, अगर ये glass है और इसको ऐसे करके गिराएँगे तो क्या होगा, जब ये कोना और ये कोना मिल जाएगा पानी से, तब ये glass जाके हाफ फिल्ड हो जाएगा, हाफ फिल्ड, वन वन, ये water और ये आपका एयर। सो गाइस सिंपल सॉल्यूशन है, लेकिन हाँ इंटरेस्टिंग है। सो आप इस तरह से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो गाइस अगर आज का व्लॉग पसंद आया तो लाइक और डिसलाइक, सब्सक्राइब, शेयर का बटन दबाना बनता है, क्योंकि आपके सपोर्ट से ही मैं और मुझे वो इंस्पिरेशन मिलता है कि चलो और कुछ बनाओ और कुछ बनाओ। सो आपका एक क्लिक ये चैनल को और बेटर कर सकता है। हाँ ये बिल्कुल ज़रूरी है क्योंकि अभी मैं थोड़ा इंटरव्यूज दे रहा हूँ, सो इसीलिए थोड़ा सा बिजी हो जाता हूँ, व्लॉग थोड़ा डिसकंटिन्यूटी में चले गया था, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि रेगुलर व्लॉग्स डालने का, बट आपका सपोर्ट का बहुत ज़रूरत है। और सो जितने भी मेरे सब सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू। अगर आपने ये answer दिया है तो हैट्स ऑफ। जिन जिन ने इनको इनका इसका करेक्ट answer दिया, मैं कोशिश करूंगा उनका नाम लेने का। और अगर आपने कुछ अलग ढंग से इसको सॉल्व किया है सो मज़ा आ जाएगा, लेकिन सो वो भी मैं बोलूँगा आपको। लेकिन आपने अगर सॉल्व किया तो उसको एक्सप्लेन एक्सप्लेन थोड़ा सा कर दीजिए, क्योंकि मेरे लिए वो हेल्प होगा आ, अपने दर्शकों को या अपने जो हमारे <clears throat> फैमिली मेम्बर्स हैं, जो ये हमारे जो सब्सक्राइबर फैमिली मेम्बर्स हैं, उनको एक्सप्लेन करने के लिए। So that's it guys, with that see you in my next vlog. Tata.